नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अदन की खाड़ी में भारतीय नेवी की तरफ से बुल्गारिया के जहाज को बचाए जाने के बाद वहां के राष्ट्रपति का बयान सामने आया है। बुल्गारिया के प्रेसिडेंट रुमेन रादेव ने सोमवार को रेस्क्यू मिशन के लिए पीएम मोदी और नौसेना को धन्यवाद किया। जहाज में मौजूद क्रू सदस्यों में बुल्गारिया के सात नागरिक थे। इस पर पीएम मोदी ने कहा, हम आपके मैसेज की सराहना करते हैं। मुझे खुशी है कि सभी क्रू सदस्य सुरक्षित हैं और जल्द ही घर लौट जाएंगे। भारत हिंद महासागर में समुद्री लुटेरों और आतंकियों के खिलाफ लड़ता रहेगा। हम हम नेविगेशन की आज़ादी की रक्षा करते रहेंगे। दरअसल 16 मार्च को भारतीय नौसेना ने तीन महीने पहले अदन की खाड़ी में हाईजेक हुए जहाज एमवी रुएन को बचाने का ऑपरेशन पूरा किया था। जहाज को सोमालिया के समुद्री लुटेरों ने अगवा किया था। ऑपरेशन भारत के समुद्री तट से 2800 किलोमीटर दूर चला गया था। दूसरी तरफ बुल्गारिया की विदेश मंत्री मारिया ने रेस्क्यू मिशन के बाद वहां मौजूद भारतीय राजदूत संजय राणा से मुलाकात की। उन्होंने भारतीय नौसेना के मिशन के लिए धन्यवाद कहा। मारिया ने सोशल मीडिया पर लिखा, भारतीय सेना की वजह से जहाज पर मौजूद सभी क्रू सदस्य सुरक्षित हैं। वे जल्द ही घर लौट आएंगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।